अब थर्ड केस है हमारा एट सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो आप देख रहे हैं कि ऑलरेडी डायग्राम ड्रॉ है, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, ये फोकस हो गया और ये आपका पॉइंट हो गया पोल। इसका भी एक चीट कोड बनाया है सी एफ पी। कुछ बच्चे लॉजिकली याद नहीं कर पाते हैं, उनके लिए ये आसान ट्रिक हो सकती है क्योंकि वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। इसको याद कर सकते हैं C F P coffee P. I hope याद हो जाएगा। कॉफ़ी पी ऑर्डर है सी एफ पी। जो बच्चे याद करने में थोड़ा सा वीक हैं उनके लिए, बाकी इंटेलिजेंट बच्चे, नॉर्मल बच्चे जो हैं इसको याद कर ही लेते हैं क्योंकि वो कॉन्सेप्ट से पढ़ते हैं। ठीक है, हमें सिर्फ ये ड्रॉ करना है, सही तरह से ड्रॉ करना है और मार्क्स लेने हैं, तो चाहे वो किसी भी तरीके से हम इसको याद रखें वो मैटर नहीं करता है। अब हमारा केस हो गया एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो हमने ऑब्जेक्ट बना दिया सेंटर ऑफ कर्वेचर पर। अब देखिए ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड वाला केस है, एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पर, नहीं तो आपको पिन पॉइंट लोकेशन सी पर नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपका जो ये गैप है, फोकस जो है बिल्कुल हाफ पर होना चाहिए सेंटर ऑफ कर्वेचर के, जो कि रिलेशन आपको पता है, और ये कर्व भी आपका एकदम एक्यूरेट होना चाहिए तभी आकर मिलता है। अब देखते हैं कि एक्यूरेसी आती है किस तरह से आती है। अगर नहीं आएगी तो इसकी भी एक हम ट्रिक आपको बताएंगे। अब कुछ नहीं है, इस वाले में हमें दो रूल यूज़ करने हैं। आप देखेंगे इसमें हमें पी एफ और एफ पी यूज़ करने हैं। देखिए आप नोटिस कर रहे हैं कि तीनों केसेस में पी एफ तो हमेशा यूज़ हो ही रहा है, तो इसमें पी एफ हमने बनाया पैरेलल इनकमिंग, इनकमिंग का एरो बना दिया, फोकस आउटगोइंग। अब एक्यूरेसी से हमें इसको बनाना है फोकस आउटगोइंग। ये हमारा पी एफ रे हो गया यहाँ पर, पी एफ रे। अब हमें बनाना है एफ पी रे। तो एफ पी रे आप देखेंगे कि नीडल से शुरू होगी और आपको एफ से ले जाना है। ये आपका फोकस वाली रे हो गई और अब इसको पैरेलल लेके जाना है। अब पैरेलल रे भी एक्यूरेट होनी चाहिए तभी आपकी लोकेशन बिल्कुल उसी पर आकर मिलेगी। तो हम देखते हैं, पैरेलल ड्रॉ करते हैं इसको।
ये आपका पैरेलल रे आ गया। अब एक्चुअल में ये जो पॉइंट है ये बिल्कुल एग्जैक्टली सी के नीचे आना था, पर ये हमारा नीचे नहीं आ रहा है। तो टेम्परेरी हम इसको ऐसे कर लेंगे, बट ये हमारा एक्यूरेट नहीं है। इसके लिए हमें एक्यूरेसी पर काफ़ी ध्यान देना होगा, पैरेलल होनी चाहिए और ये भी कर्व भी हमारा ठीक होना चाहिए। तो देखेंगे हमारा क्या रिजल्ट आया। आप देखेंगे साइज ऑलमोस्ट सेम है, तो सेम साइज आया, सेम साइज, इमेज नीचे बन रही है, इन्वर्टेड है, तो रियल एंड इन्वर्टेड हो गई, और लोकेशन है एट सी, एट सी पर हमारी बन रही है। हालांकि ये रे डायग्राम में एक्यूरेसी नहीं है, है? मेरे डायग्राम में भी, आपके में भी हो सकती है कि नहीं हो, पर ये इमेज आपकी सी पर बनेगी जब आप मोस्ट एक्यूरेट डायग्राम बनाते हैं। तो जैसे अब इनएक्यूरेसी की बात देखिए, ये पॉइंट यहाँ पे शुरू है और मैंने नीचे रे जो है ड्रॉ किया है। हाँ, और एक और फैक्ट है कि ये जो मेरा जो कर्वेचर है, आप देखेंगे कि ये एक्चुअल में कर्वेचर की आप डायमीटर देखेंगे तो ये है, या रेडियस देखेंगे ये है फाइव पॉइंट फाइव की, जबकि मैंने यहाँ पर जो है डायमीटर ले रखा है आपका फोर का, या रेडियस ले रखा है फोर का, तो उस वजह से ये एक्यूरेट नहीं बनी है। आप इसको दोबारा ट्राई कर सकते हैं, एक्यूरेट रेडियस लेकर, और उसी रेडियस का आप इसको कर्व बनाएंगे, ग्लास बनाएंगे, और ये मेजरमेंट एक्यूरेट होंगी, पैरेलल एक्यूरेट होंगी, तो ये आपकी इमेज बिल्कुल सी पर ही आकर बनेगी। अगर आपको इसका एक्यूरेट वीडियो जानना है और उसके लिए आपको चीट कोड देखना है तो ज़रूर कमेंट में बॉक्स में मेंशन करें, मैं उसका भी एक वीडियो आपके लिए बनाकर अपलोड करता हूँ। पेपर में मैटर नहीं करता है कि आप उसको किस तरीके से ड्रॉ करते हैं। तो I hope third case आपको समझ में आ गया होगा।